गुट मॉर्निंग स्टुडेंट्स हाव और यू आल स्टुडेंट्स यस्टरदे विफ चैट्र थर्टीन ओफ एविएस यह इस इटिंग इन दफैमिली हमने इसमें देखा था देट देर इस अ बॉइ नेम अनन्त अनन्त के दादा दादी ग्रेंड पैरेंट्स जो हैं वो क किस तरह का फूड़ लिते हैं लितेल ठीटीथ यह न जिसमें एक अनर्जी थोड़ी कम हो और उनकेश जास्में वह किस तरह का फूड़ लेटे है love let's begin today see enemas uncle studies in our College and is a sports mean अब जो अनर्ण के अंकल हैं वह कहां पढ़ते हैं college में पढ़ते हैं और sportsman ज्यानिकिवोगिधेος ए्येम्स वगेडर कसी sports में वो participate करते रहते हैं आध सब्सक्ट में भी हैं he does a lot of physical activity स्पोर्समेन है यानि कि वह बहुत सारे फिजिकल एक्टिविटी यानि कि दौरना भागना खूदना इस तरह के एक्टिविटीज वह करते हैं अब यहां पर बिटा ऐसा बताया गया है कि जो स्पोर्समेन होते हैं वो स्पेशली एक्टिविटीज इस तरह के फूर्ट जादा लेते हैं जो लेते हैं जो नहीं खाते उनके लिए ज़रूर वो दूसरी चीज़ें लेते हैं बड़ जो लोग स्पेशली स्पोर्समेन होते हैं वो एग्ज फेश मिल्क नर्ड बटर और पटैटोस ऐसे खाना जादा खाते हैं क्योंकि इससे फैट मिलता है एनर्जी जादा मिलती है अनन्त is a very active child और अब हम बात कर रहे हैं अनन्त की अनन्त कैसा लड़का है अनन्त is a very active child बहुत महनत करता है पढ़ाई करता है खेलता है कूता है growing children और बढ़ा हो रहा है थे ना चोटे बच्ची जब दीरे दीरे बढ़े होते हैं तो उनको एनर्जी की प्रोटीन्स की चाहिए पढ़ाई करने के लिए इस्टेडी करने के लिए और ग्रोइंग चेल्डरन नीडा लॉट अफ एनर्जी टू प्ले एंस्टेडी अब चुक्किए वह बढ़ रहा है तो उसको पढ़ने के लिए और खेल लेक लिए बहुत अडर्दी की जरुत है उस कंडिशन में वह किस तरह का खाना खाता है सो दियर डाइट शुड इंक्लिवट बटर खूब सारा मक्खन नट्स याने की ड्राइफ रूट्स जैसे की काजू बदाम है ना कैश्यूज आलमेंट्स एंड वालनेट्स ग्राउन नेट्स ऐसी चीज़ है बहुत खानी चाहिए उसे एग फ चीज पटैटोस और फुल्स यान की डालें चापाटी जाएंस लॉट्स और फूट्स और फूट्स और वेज़िटेबलस खाने चाहिए पटैटों खाना चाहिए चीज खाना चीजे बहुत तो एट-ल्स बॉल अफ दाल उख अनको डेली पीना चाहिए ना अन्त कजिन जो है चोटी सी कजिन वो कैसी है बहुत चोटी है उसके इवन अभी टीथ भी नहीं आए तो शी केंनोट चूप फूर एंड केंनोट चाय डाइजस्ट हैवी फूर अब जो चोटे बच्ची होते हैं मिटा इनके टीथ नहीं होते हो आप अकसर कहते हैं घर में कोई चोटा बे तो उससे डाइजस्ट नहीं होगा तो उसके लिए हम क्या देंगे इस पेश्टी शीज मोस्ली फैड ऑन मिल्क एंड सैमी सॉलिट अब मिल्क या सैमी सॉलिट का मतलब क्या होता है ठोस खाना ने हलका फुलका लाइक दलिया यानि कि पोरेज या फिर बनाना शेक डाल मैश करके मैश्ट बनाना दाल मैश्ट पटैटो ऐसी चीजें हम उसको दे सकते हैं अब देखते हैं अनन्द मदर चैल हिम डैट ऐस वन्ना ग्रोज अप शीवल गैट मिल्क टीथ अब अनन्द की मम्मा ने अनन्द को बताया कि जैसे जैसे वन्दना बड़ी होगी उसके मिल्क याने की दूद के दांत आ जाएंगे शीवल बी अबल चूफ फोट फिर वो धीर धीर खाना चबा के खाना शुरू कर देगी दैंशी विल बी गिवन राइस दाल चपाती एंट मैश्ट वेजिटिबल फिर उसको राइस दाल चपाती और मैश्ट याने की बॉइल करके उसको दे सकेंगे बट इवन दैन अनन्द अन्वन ना विल हैब टू ड्रिक मिल्क अट लीस्ट वाइस ट्वाइज अड़े विकॉस इस अ इस गूट फॉर ग्रोइंग चिल्डन अब बताओ आप लोग सबसे ज़्यादा मुमी को परेशान करते हो मिल्क पीने में है ना ब हमारे लिए mandatory है कि at least हम दिन में टू टाइम्स है ना टू टाइम्स हमको मिल्क पीना ही पीना है वन टाइम मॉर्नी और वन टाइम अट नाइट ओके स्टुडेंट्स हमारा चैप्टर यहां खतम हो गया है तुमोरो वी विल दू इट्स एक्सरसाइज ओके तिल दन बाइब थाल बुमोरो एक उसके मैं आडशे प्रड़ एको पूप पार जा प्रो पार टाइम टॉक्र एक टॉद्ड़ ना है यहां विल्सक्तर स्टंपी विल्सक्तर स्टॉक्द एक्सर लिए और दोड़ और खना भाले स्क्षब है, झाले झाले अचले हैं टॉक्तर स्टी, स्टी